हेलो स्टूडेंट्स, अब हम बात करने जा रहे हैं लीनियर इक्वेशन के बारे में, ठीक है, and inequality in two variable. तो ये चैप्टर अपने पढ़ने जा रहे थे, इसका मैंने आपको बेसिक सारा करवा दिया था भी क्या क्या बेसिक इसमें काम आने वाला है, ठीक है स्टूडेंट। जैसे अपने को ये दो इक्वेशन दे रखी थी, A one X plus B one Y plus C one is equal to zero and A two X plus B two Y plus C two is equal to zero. तो इसमें सबसे पहले अपने क्या रेशियो निकालते थे, अगर A one over A two not equal B one over B two है तो वो लाइनें इंटरसेक्टिंग करती हैं, यूनिक सोल्यूशन होता है और कंसिस्टेंट होती है, और इसका ग्राफ आपको बनाना है, ठीक है, ऐसे इंटरसेक्टिंग वाला। और अगर मान लो तीनों इक्वल होती हैं तो कोइंसिडेंट होती है, यानी एक के ऊपर एक होती है, इनफाइनाइट सोल्यूशन आते हैं और ये भी कंसिस्टेंट होते हैं, यानी ऐसे एक के ऊपर एक, ठीक है। और मान लो अगर शुरू वाले दोनों इक्वल हैं बट लास्ट वाले इक्वल नहीं है तो लाइनें पैरेलल होती हैं, कोई सोल्यूशन नहीं निकलता और इनकंसिस्टेंट होती है। तो ऐसे जैसे कोई दो लाइनें पैरेलल होती है ना तो उसका कोई सोल्यूशन नहीं निकलता, यानी कोई पॉइंट नहीं निकलता, इसलिए वो इनकंसिस्टेंट हो जाती है, ठीक है स्टूडेंट। तो यहाँ तक अपनों ने कर लिया था। ये वाला नेचर आपको अच्छे से याद होना चाहिए। और एक नंबर का इसमें पूछा जाता है क्वेश्चन भी find the nature of this equation, यानी इन दोनों कोई भी दो इक्वेशन दे रखी होंगी उसमें आपको नेचर पूछा जाएगा, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन देखो, on comparing the ratios A one over A two, B one over B two, C one over C two, find out whereas the following pairs of linear equation are consistent और इनकंसिस्टेंट। सिर्फ इतना ही बताना है क्या ये लाइनें कंसिस्टेंट हैं या इनकंसिस्टेंट हैं। तो ये दो ही चीज़ें हैं, इन दोनों के बारे में आपको बताना है, ठीक है स्टूडेंट, भी क्या ये कंसिस्टेंट है या इनकंसिस्टेंट है, ठीक है। तो सबसे पहले अपने क्या निकालेंगे, A one over A two. अब मेरे को ये बताओ इस इक्वेशन में ए वन क्या है। सबसे पहले ध्यान रखिएगा प्लस एट को इधर लेके आना है अपने को, ये माइनस का एट हो जाएगा इधर, इक्वल में क्या हो गया जीरो, ये वाला इधर आके माइनस नाइन इक्वल में क्या हो गया जीरो। अब देखो ए वन क्या है बताओ, ए वन है टू, बी वन क्या है, बी वन होता है वाई के साथ वाला माइनस थ्री, सी वन क्या है माइनस का एट, ए टू क्या है एक्स के साथ वाला फोर, बी टू क्या है, वाई के साथ वाला minus six, and C two क्या है, ये माइनस नाइन, ठीक है। तो ये A one, A two, B one, B two, C one, C two अपनों ने निकाल लिए। ध्यान रखिएगा एक्स वाले कोफिशिएंट होते हैं ए और वाई वाले कोफिशिएंट होते हैं बी, और जो कांस्टेंट होते हैं वो होते हैं सी, ठीक है। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे। अभी अपनों ने कोफिशिएंट निकाल लिए। अब देखो आगे, ये देखो ये मैंने निकाल लिए। पहले एट और नाइन को उधर लेके गए, ये ए वन ये ए टू, ठीक है, ये बी वन ये बी टू, ठीक है, ये सी वन ये सी टू। माइनस साथ में है तो माइनस लेंगे, अदरवाइज पॉजिटिव है तो पॉजिटिव वैसे का वैसे। अब निकालो, देखो A one over A two, यानी इन दोनों का डिवाइड टू बाई फोर, तो टू बाई फोर किसी टेबल से कट रहा है, यानी टू के टेबल से कट रहा है, आ गया वन बाई टू। फिर आगे minus three by minus six है, तो minus three by minus six आ गया, माइनस से माइनस कैंसिल, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, तो ये भी आ गया वन बाई टू। और फिर लास्ट वाला है minus eight by minus nine, तो माइनस से माइनस तो कट हो गया, बट ये दोनों किसी टेबल में नहीं कट रहे, तो ये वैसे का वैसे आ जाएगा। अब आप देख रहे होगे इसका रिजल्ट क्या आ रहा है। आप देखने पर बताओ उन तीनों में से जो शुरू में कंडीशन थी उसमें इसका रिजल्ट क्या आ रहा है। तो इसका रिजल्ट ये आ रहा है अभी शुरू वाले दोनों तो इक्वल हैं, बट तीसरे वाला नोट इक्वल है। क्या है? तीसरे वाला नोट इक्वल है। It mean A one over A two, B one over B two तो इक्वल है, बट तीसरे वाला नोट इक्वल है, तो इसको बोलेंगे क्या? इनकंसिस्टेंट। क्या बोलेंगे? इनकंसिस्टेंट, यानी नो सॉल्यूशन, नो सॉल्यूशन और पैरेलल लाइंस भी आप लिख सकते हो। <clears throat> मेनली तो आपको कंसिस्टेंट और इनकंसिस्टेंट ही बताना है, ठीक है स्टूडेंट्स। अब देखो अपने आगे पढ़ने जा रहे हैं, जैसे ये है थ्री एक्स माइनस वाई, इसका जो नेक्स्ट वीडियो है वो मैं आपको बोर्ड पे कराऊंगा, ठीक है, क्योंकि उसमें ग्राफ बनाने सिखाने हैं आपको। ये सिर्फ नेचर है तो इजी सा है ये वाला, इसलिए इस पे करवा रहा हूँ। तो ये देखो थ्री एक्स माइनस का वाई माइनस का टू is equal to आ गया जीरो, और सिक्स एक्स माइनस का टू वाई माइनस का फोर is equal to आ गया जीरो, ठीक है, ये अपने को दे रखा है। तो देखो <clears throat> ए वन है थ्री, ए टू है सिक्स, सही है यहाँ तक। बी वन है माइनस का वन, सी वन है माइनस का टू, ठीक है, सॉरी बी टू, और सी वन है माइनस का टू और सी टू क्या है माइनस का फोर, ठीक है। कंपेयर करके निकाला है बस। मैंने आपको बताया था एक्स का जो कोफिशिएंट होता है वो होता है ए वन, ये बी ए टू, ये बी वन, ये बी टू, ये सी वन, ये सी टू, ये पुट वैल्यू निकाल लिया वो सारी। अब इस सारी वैल्यू को निकालने के बाद A one over A two क्या आ गया बताइए, थ्री अपॉन सिक्स, कट कर दीजिए, क्या आ गया one by two. B one और बी टू क्या आ गया <clears throat> minus one by minus two, minus से माइनस कैंसिल, ये भी क्या आ गया one by two. C one over C two क्या आ गया minus two by minus four, ये भी कट के कितना आ गया वन बाई टू। तो ये सारे वन बाई टू आ रहे हैं, it mean A one over A two is equal to B one over B two is equal to C one over C two, यानी तीनों चीज़ें इक्वल आ रही हैं, इसलिए ये जो वैल्यू होगी वो कंसिस्टेंट होएगी। क्या होएगी स्टूडेंट्स, कंसिस्टेंट होएगी, ये आप याद रखिएगा, ठीक है स्टूडेंट्स। अब देखो नेक्स्ट, ये फोर्थ है, थर्ड इसके नीचे, ये देखो ये वाला, पहले थर्ड करवाता हूँ। Two x minus two y is equal to two है, four x minus four y is equal to five है। तो इसका कैसे करेंगे देखो, पहले वाला प्लस का टू इधर आके क्या हो जाएगा माइनस का, और प्लस का फाइव इधर आके क्या हो जाएगा माइनस का। तो देखो अब x का कोफिशिएंट एक, ए वन की वैल्यू आ गई टू, ए टू की वैल्यू आ गई फोर, बी वन की माइनस टू, बी टू की माइनस फोर, सी वन की माइनस टू, सी टू की माइनस फाइव। तो ये वैल्यू आ गई अपने पास। अब बस फॉर्मूला लगा दो, A one over A two यानी टू अपॉन फोर, कट के कितना आ गया वन बाई टू। फिर B one over B two यानी minus two by minus four, minus से माइनस कैंसिल, ये अभी आ गया वन बाई टू। फिर C one over C two यानी minus two by minus five, तो ये माइनस से माइनस ही कट रहा है बस, और कुछ नहीं कटेगा, तो ये आ गया टू बाई फाइव। अब आप इनसे क्या रिजल्ट निकालते हो, तो आप इससे क्या रिजल्ट निकालते हो आप बताइए। भी शुरू वाले दोनों तो इक्वल आ रहे हैं, बट तीसरे वाला इक्वल नहीं आ रहा, जो फर्स्ट फर्स्ट क्वेश्चन किया था सेम टू सेम वैसे ही बन रहा है ना। शुरू वाले दोनों तो इक्वल आ रहे हैं, बट लास्ट वाले दोनों क्या है, लास्ट वाला क्या है इसके इक्वल नहीं आ रहा, इसलिए इसलिए ये कंडीशन बनेगी। क्या बनेगी, A one over A two is equal to B one over B two is not equal to C one over C two. तो ये कंडीशन बन रही है, इसलिए ये जो सोल्यूशन होगा उसका सोल्यूशन जो है, ये लाइनें जो होंगी <clears throat> इनकंसिस्टेंट होंगी। क्या होंगी? इनकंसिस्टेंट होंगी। ठीक है स्टूडेंट्स, तो इस टाइप से अपने को क्या है, किसी भी इक्वेशन के नेचर फाइंड करने हैं। अब इसका एक फोर्थ पार्ट रह गया, वो देखिए जैसे ये है, अब ये डिवाइड में है, ध्यान दीजिएगा, four by three x plus two y is equal to eight, plus का एट पहले इधर आके माइनस हो गया, two x plus three y is equal to twelve, twelve इधर आके क्या हो गया माइनस। यहाँ तक क्लियर है, ये दो इक्वेशन आ गई अपने पास। ठीक है स्टूडेंट्स, पहले उधर जो प्लस में होता है उसको पहले इधर लेके आते हैं माइनस में। ठीक है, अब देखो आगे फॉर्मूला क्या होता है, देखो अब बताओ मुझे ए वन और ए टू क्या आ गया, ए वन आ गया four by three, A one आ गया four by three, A two आ गया टू, बी वन आ गया टू, बी टू आ गया थ्री, सी वन आ गया माइनस एट, सी टू आ गया माइनस ट्वेल्व। यहाँ तक क्लियर है। <clears throat> अब देखो फॉर्मूला लगा दो, A one over A two, यानी इसमें इसका डिवाइड करते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, तो फोर बाय थ्री अपॉन में आ गया टू। इसको सोल्व कैसे करेंगे, फोर बाय थ्री अपॉन में टू है ना, अपॉन में टू है, इसके नीचे वन लगा देते हैं। ठीक है, और अब ये नीचे वाला रेसिप्रोकल होकर क्या बन जाता है, वन बाय टू बन जाता है, और ये फिर बन जाता है फोर बाय सिक्स। ठीक है, फोर बाय सिक्स बन गया, इसको कट करके आ जाएगा टू बाय थ्री। क्या आ गया, टू बाय थ्री। तो ध्यान रखना डिवाइड के डिवाइड में हो कुछ तो उसके नीचे और वन लगा देते हैं और फिर इसको रेसिप्रोकल कर देते हैं। ठीक है, बी वन और बी टू तो सीधा ही आ रहा है two by three. B one और बी टू की जो वैल्यू है वो तो सीधा ही आ रही है टू बाई थ्री, और C one over C two कितना है, minus eight minus twelve, minus से माइनस क्या हो गया कट, <coughs> फोर टू जा क्या आ गया एट, और फोर थ्री जा क्या आ गया ट्वेल्व। तो ये भी टू बाई थ्री आ रहा है, पहले वाला भी टू बाई थ्री था, ये भी टू बाई थ्री आ रहा है, ये भी टू बाई थ्री आ रहा है। इट मीन सारे टू बाई थ्री आ रहे हैं, और ये सारे क्या आ रहे हैं फिर इक्वल आ रहे हैं। क्या आ रहे हैं सारे इक्वल आ रहे हैं, इट मीन इक्वल आ रहे हैं। तो ये जो इक्वेशंस होंगी वो होंगी कंसिस्टेंट। क्या होंगी कंसिस्टेंट, क्योंकि मैंने आपको बताया था या तो शुरू वाले दोनों नोट इक्वल हों या सारे इक्वल हों ये वाली, तब तो कंसिस्टेंट होता है। और अगर शुरू वाले दोनों तो इक्वल हों बट लास्ट वाले इक्वल ना हो तो वो बन जाता है इनकंसिस्टेंट। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये आप याद रखिएगा। अब मैं आपको एक क्वेश्चन दे रहा हूँ जिसमें आप मेरे को बताना भी वो जो इक्वेशंस हैं, दो क्वेश्चन दे रहा हूँ कंसिस्टेंट और इनकंसिस्टेंट के बारे में बताना है। ठीक है, जैसे मैंने आपको दी है एक इक्वेशन, जैसे ये है two x plus three y minus four is equal to zero and two x plus three y minus four is equal to zero and three x minus two y is equal plus four is equal to zero. ये बताइए मुझे क्या इक्वेशन कंसिस्टेंट है या इनकंसिस्टेंट है, ये आप मुझे करके बताइएगा। ठीक है स्टूडेंट्स, एक तो ये करके बताना है, एक और करके बताना है मुझे। मैं आपको क्वेश्चन दे रहा हूँ एक और, five x plus ten y is equal to आ गया ट्वेंटी और twenty x plus forty y is equal to आ गया एट्टी। एक ये करके बताना है। इन दोनों जो इक्वेशन मैंने आपको दी है, इन दोनों इक्वेशनों को आपको मुझे कंसिस्टेंट और इनकंसिस्टेंट के बारे में बताना है। एक और रह गया, वो और दे देता हूँ मैं आपको, एक इक्वेशन और रहेगी वो भी दे देता हूँ आपको, जिससे आप मुझे करके बताइएगा भी ये इक्वेशन कंसिस्टेंट है या इनकंसिस्टेंट है। ये है आपके पास two x plus three y is equal to nine, six x plus nine y is equal to eight. तो इसके बारे में आपने मुझे बताना है भी क्या ये इक्वेशन कंसिस्टेंट है या इनकंसिस्टेंट है। तीन इक्वेशन मैंने आपको दी हैं, तीनों का आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में आना चाहिए सभी स्टूडेंट्स का। ठीक है, ध्यान रखिएगा सभी स्टूडेंट्स का कमेंट बॉक्स में आंसर ज़रूर आना चाहिए। बाकी करेंगे नेक्स्ट अगली वीडियो में। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।